नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जब व्यक्ति की उम्र अधिक बढ़ने लगती है या फिर शारीरिक मेहनत कम होने की वजह से फैट यानी कि Cholesterol और अन्य पदार्थों के कारण हार्ट तक खून पहुंचाने वाली धमनियों यानी कि आर्टरीज में प्लैक जमा हो जाता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन में रुकावट हो जाती है। ऑक्सीजन युक्त खून ठीक से नहीं मिल पाता और धीरे धीरे ब्लड फ्लो में बाधा उत्पन्न कर ब्लॉक कर देता है। इस रुकावट की वजह से नसों में ब्लॉकेज होने लगता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। आजकल कम उम्र के लोगों में भी नसों में ब्लॉकेज की वजह से हार्ट अटैक के केसेस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं। इसे कई वजह हैं। खराब लाइफस्टाइल, खराब खान पान जैसे जंक फ़ूड, मसालेदार खाना और एक्सरसाइज ना करना है। जब भी आप कुछ गलत खाना खाते हैं तो वो खाना जब पचता है तो उस पचे हुए खाने में से अम्ल यानी कि एसिड बनता है। अगर हम सही खाना खाते हैं तो उसमें से पोषक तत्व हमें मिलते हैं जो हमारी बॉडी के सभी सेल्स को एनर्जी देने का काम करते हैं। लेकिन उसकी जगह हम ऑयली फ़ूड, जंक फ़ूड या डिब्बा बंद खाने का ज़्यादा सेवन करेंगे तो हमारा शरीर कब तक काम करेगा? इससे शरीर कब तक तंदुरुस्त रह पाएगी? इसी तरह का खाना ज़्यादा मात्रा में खाने से इससे एसिड जो बनता है वो हमारे शरीर में बहुत प्रॉब्लम करती है। कभी कभार खा लेने से कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन अगर हम अपने डेली रूटीन में ज़्यादा मात्रा में जंक फ़ूड, ऑयली फ़ूड का सेवन करते हैं तो इससे डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम करेगी ही। ये जो अम्ल है यानी कि एसिड है, यह हमारे खून में मिलने लगता है और यही एसिड जाकर जोड़ों में जमा होता है, जिसे यूरिक एसिड और गठिया कहते हैं। इन्हीं जंक फ़ूड, ऑयली फ़ूड खाने से हमारे शरीर में एलडीएल Cholesterol यानी कि बैड Cholesterol बढ़ने लगता है और यही Cholesterol नसों में चिपकता जाता है और धीरे धीरे हमारी नसों को ब्लॉक कर देता है। आर्टरीज में ब्लॉकेज आ जाती है। इस वजह से ही हार्ट अटैक होता है दोस्तों। इसके अलावा भी बहुत सी शारीरिक समस्याएँ होती हैं। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, हाई Cholesterol की प्रॉब्लम है, तो उसे दूर कैसे किया जा सकता है? ब्लॉकेज को कैसे खत्म किया जा सकता है? ब्लॉकेज से बचने के लिए हमें क्या करना होगा, आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे अच्छी और सबसे बेहतरीन औषधि है दोस्तों अर्जुन की छाल। आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में भी इसका जिक्र किया गया है। ये अर्जुन की छाल नसों में ब्लॉकेज को बहुत ही तेजी से साफ करता है। इसके लिए क्या करना है, आपको एक बर्तन में एक गिलास दूध लेना है। दूध को आपको गर्म कर लेना है और इसमें आपको आधी चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर मिला देना है। अर्जुन की छाल का पाउडर आपको किसी भी आयुर्वेदिक शॉप में मिल जाएगा, ये ज़्यादा महंगा भी नहीं होता। आप इसे ले आइए और जैसा मैं बता रहा हूँ उस तरह से इस्तेमाल में लाइए। आपको दूध भी इस्तेमाल करना है लो फैट वाला, यानी डबल क्रीम वाला दूध इस्तेमाल में नहीं लाना है। दूध को बॉयल करने के लिए चढ़ा दीजिए और उसमें आधी चम्मच अर्जुन की छाल डाल दीजिए और इसमें मिलाना है आपको तीन से चार पीसी हुई काली मिर्च। इस दूध को लगभग पाँच से सात मिनट तक उबलने दीजिए।
जब ये अच्छे से उबल जाए तो उसके बाद इसे छान लीजिए और छानने के बाद इसे आपको हल्का गुनगुना यानी गर्म ही पीना है। इस दूध को ठंडा करके नहीं पीना है, ध्यान रखिएगा। दोस्तों, इस दूध को आपको सुबह खाली पेट लेना है और इसका सेवन आपको नियमित रूप से करना है। इससे नसें पूरी तरह से खुल जाएगी, ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगेगा, इससे शरीर में होने वाले नसों के ब्लॉकेज से आराम मिलेगा। अगर आपको सुबह सुबह दूध डाइजेस्ट नहीं होता हो तो शाम को चार से पांच बजे के आसपास लीजिए, लेकिन ध्यान ये रखिएगा कि पेट खाली होना चाहिए। दोपहर के खाना खाने के दो घंटे के बाद लगभग पेट खाली रहता है, तो उस समय आप इस दूध का सेवन कर सकते हैं और लगातार कम से कम 45 दिनों तक कीजिए। दोस्तों, इसका कोई नुकसान नहीं होता, बेफिक्र होकर आप इसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसके अलावा अनार का जूस पीजिए दोस्तों, वीक में दो से तीन दिन अनार का जूस पिया करें। अनार के जूस के अंदर फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो धमनियों में ब्लॉकेज आ जाती है तो ये फाइटोकेमिकल्स उसको कमजोर करके बाहर करने का काम करती है। इस बैड Cholesterol को बाहर करने का काम करती है, ब्लॉकेज की प्रॉब्लम को दूर करने का काम करती है। तो आप अपने डेली रूटीन में अनार के जूस का सेवन जरूर किया करें या फिर आप अनार भी खा सकते हैं। इसके अलावा इस ठंडी के मौसम में खूब अलसी खाइए, लगभग रोजाना 30 ग्राम तक अलसी आप खा सकते हो। अलसी के अंदर दोस्तों अल्फा लिनोलेनिक एसिड होता है जो बंद धमनियों को खोलने का काम करता है। इसके लिए आप अलसी को रोस्ट कर लीजिए, यानी कि हल्का भून लीजिए और रोजाना इस अलसी का सेवन कीजिए। इस अलसी के साथ आप थोड़ी सी मिश्री को भी मिलाकर खा सकते हो। अगर आप डायबिटिक हैं तो मिश्री आपको नहीं लेना है। आप दोपहर के खाना खाने के बाद दो चम्मच खा लीजिए, सुबह के नाश्ता करने के बाद दो चम्मच खा लीजिए। रोजाना आप चार से पाँच चम्मच तक इस ठंड के मौसम में खा सकते हो। लेकिन गर्मियों के मौसम में अगर आपको अलसी खाना है तो एक से दो चम्मच रोजाना खा सकते हो, क्योंकि इसकी तासीर काफ़ी गर्म होती है, तो इसका ज़्यादा इस्तेमाल गर्मियों के मौसम में नहीं करना है। हाँ, इस ठंड के मौसम में बेफिक्र होकर आप कर सकते हो, इससे आपके शरीर में गर्माहट भी बनी रहेगी। ऐसा करने से आपके शरीर में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और अल्फा लिनोलेनिक एसिड बढ़ जाएगा, जो कि बंद धमनियों को खोलने का काम करेगा और हार्ट को भी हेल्दी रखेगा। इसके साथ ही रोजाना की डाइट में लहसुन जरूर शामिल करें। लहसुन के अंदर दोस्तों एलिसिन अच्छी मात्रा में होता है। एलिसिन का काम है हमारे ब्लड को पतला करना, थीन करना और नसों को यानी कि रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करना, जिससे धमनियां साफ हो सके। लहसुन खाने से दोस्तों ब्लड सर्कुलेशन भी बेटर होता है, तो लहसुन का सेवन जरूर करें। अगर आप इसको रॉ फॉर्म में कर सकें तो ज्यादा अच्छा है। कच्चा लहसुन खाइए। रोजाना सुबह के ब्रेकफास्ट के आधे घंटे पहले दो कच्चा कली लहसुन लीजिए और इसे चबा चबा कर खा लीजिए। अगर चबाते नहीं जमता हो तो किसी चीज से इसे क्रश कर लीजिए और इसे पानी के साथ निगल लीजिए। लहसुन का सेवन आप लाइफ टाइम कर सकते हो, कोई नुकसान नहीं होगा। इसके अलावा नसों की मजबूती के लिए कुछ खाने वाली चीजों के बारे में बताता हूँ, इसे भी आप डेली रूटीन में शामिल करते रहिए। नसों को मजबूत करने के लिए आप काली किशमिश खाया करें। काली किशमिश में ऐसे गुण होते हैं जो नसों को मजबूती देते हैं। इसके अलावा अलसी के बारे में मैंने बताया, अलसी को भी खाइए, इससे भी नसों को मजबूती मिलती है।
आप रोजाना अखरोट खा सकते हैं। अखरोट खाने से भी आपकी नसों में मजबूती आएगी। इसके लिए क्या करना है आपको, 10 से 15 दाने काली किशमिश लेनी है और दो अखरोट लेना है। इसे रात को पानी में भिगो दीजिए और सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले या फिर दोपहर के खाना खाने के एक घंटे पहले इसे चबा चबा कर खा लीजिए। ऊपर से एक कप गुनगुना पानी पी लीजिए। इस तरह आप काली किशमिश और अखरोट का सेवन करेंगे तो नसों में जो कमजोरी आ गई है, ये कमजोरी दूर हो जाएगी। इसके अलावा हल्दी खाइए दोस्तों। सब्जियों में हल्दी का इस्तेमाल तो आप करते ही होंगे। इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में करक्यूमिन होता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होता है, एंटीबायोटिक गुण होता है। ये दोस्तों हल्दी खून को गाढ़ा नहीं होने देती, जिससे नसों में ब्लॉकेज की समस्या अपने आप खत्म होने लगती है। आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदय में बताया गया है कि हल्दी जो है दोस्तों, ये हमारे शरीर को शुद्ध करती है, हमारे खून को शुद्ध करती है। आप वीक में दो से तीन दिन हल्दी वाला पानी भी पिया करें। आधी छोटी चम्मच हल्दी लीजिए, एक गिलास गुनगुने पानी में घोल लीजिए, इसे सुबह खाली पेट आप ले सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों कभी-कभी आप अदरक वाली चाय भी पी लिया करें, लेकिन दूध वाली चाय में अदरक का इस्तेमाल करने की बात नहीं कर रहा। यहाँ पर आपको अदरक वाली चाय इस तरह बनानी है। आप एक से डेढ़ कप पानी चढ़ा दीजिए पैन में और एक से डेढ़ इंच अदरक लीजिए, उसे कद्दूकस करके इस पानी में डाल दीजिए और इसे अच्छे से बॉयल होने दीजिए। अगर आप चाय के शौकीन हैं तो इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। जब ये उबल जाए तो इसे छान कर दिन में एक से दो बार आप ले सकते हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको अपने डाइट का खास ख्याल रखना होगा। ऑयली फूड, जंक फूड बिल्कुल छोड़ देना होगा। चीनी खाना भी बिल्कुल छोड़ना होगा। ये चीनी जो है दोस्तों, शक्कर जो है, ये हमारे शरीर में एसिड की मात्रा को बढ़ाता है। हमारे शरीर में नेचुरल रूप से एसिड बनती है, उसके ऊपर आप चीनी खाकर एसिड और बढ़ा लोगे तो सोचो क्या होगा, है ना। धीरे धीरे खून में एसिड की मात्रा बढ़ने लगी और यही एसिड शरीर में प्रॉब्लम करती है। यही एसिड की वजह से दोस्तों हमारे शरीर में 30 से 35 तरह के रोग होते हैं। सुबह खाली पेट अगर आप चाय पीते हो दूध वाले, तो चाय पीना बिल्कुल बंद कर दें। सुबह सुबह खाली पेट चाय पीने से भी शरीर में एसिड की मात्रा बढ़ती है। इसके अलावा डेली योगा एक्सरसाइज जरूर करें, अनुलोम विलोम करें। अनुलोम विलोम को दोस्तों नाड़ी शोधन प्राणायाम कहा जाता है, जो नाड़ियों और धमनियों को साफ करने में बहुत हेल्पफुल होती है। फिजिकल एक्टिविटी रखिए, हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाइए, आपके शरीर में कोई भी बीमारी नहीं होगी। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स कर बताइए और जरूर जाते जाते वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.